दोस्तों आईए जानते हैं राष्ट पिता महात्मा गांदी से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों को भारत में कुल 53 बड़ी सडके महात्मा गांदी के नाम पर हैं सिर्फ देश जी नहीं बलकि विदेश में भी कुल 48 सडकों के नाम महात्मा गांदी के नाम पर हैं गांधी जी अपनी नकली दाथ अपनी धोती में बात कर रखा करते थे किवल खाना खाते वक्त ही इनको लगाया करते थे गांधी जी का जन्म शुक्रुवार को हुआ था भारत को स्वतंत्रता शुक्रुवार को मिली थी तथा गांदी जी की हत्या भी शुक्रवार को ही भी थी गांदी जी को फोटो खिचवाने का बिल्कुल भी शौक नहीं था लेकिन आजादी के दोरान सबसे ज़्यादा उनके ही फोटो खिचे गए थे गांदी जी अपने जीवन में प्रते एक दिन 18 किलो मेटर चलते थे जो कि उनके जीवन काल में धर्ती के दो चक्कर लगाने के बराबर था मात्मा गादी सबी भारतियों से समानता दिखाने के लिए बिना सिले हुए कपड़े पहना करते थे और इस विशय पर उनका कहना था कि वह तभी अपने पूरे शरील को डखेंगे जब सबी भारतियों के पास पूरे तनका कपड़ा होगा स्वतंतरता आंदोलन के दोरान मात्मा गादी 13 बार गिरफतार हुए थे और इस दोरान उन्होंने 17 बड़े अंशन किये थे एवं लगातार 114 दिन तक भूखे रहे थे मात्मा गादी की तस्वीर 1996 से भारतिय नोटों में छापी जा रही है मात्मा गादी को नोबल पुरसकार कभी नहीं मिला है लेकिन उन्हें पाँज बार नोबल पुरसकार के लिए नोमिनेट किया गया था एपल कंपनी के संस्तापक स्टीव जॉब्स कोल्ड फ्रेम का चस्मा महत्मा गादी को सम्मान देने के लिए पहनते थे 1930 में गादी जी को अमेरिका के टाइम मैगजीन द्वारा मैन ओफ द इयर पुरसकार से सम्मानित किया गया था सबसे पहले नेता जी सुबाश चंदर बोस ने गादी जी को राश्ट पिता कहे कर संबोदित किया था कि बादास बाता है